हेलो दोस्तों, वेलकम टू इलेक्ट्रॉनिक स्टडी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, यहाँ पर एक न्यूज़ है आपकी छात्रवृत्ति और शुल्क प्रतिपूर्ति विभाग से। अगर यहाँ पर मैं बात करूँ आपका 2017 बैच को लेकर के, तो आप लोगों ने फिर से जो एक फ्रेश फॉर्म को के लिए अप्लाई किया था, ऐसे में जितने भी बच्चे हैं अभी दो ती, दो तीन दिनों से मैं देख रहा हूँ काफ़ी ज़्यादा संख्या में बच्चों ने ऐसे में ये बताया है कि उनका जो फॉर्म है वो सस्पेक्ट जा रहा है। ऐसे में एक फॉर्म मैंने चेक किया तो उसमें भी वही चीज़ देखने को मिल रहा है। आपको मैं बता दूं, यहाँ पर जो आवेदन पत्र की स्थिति है आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, छाप तारीख आज ही की है, 22 नवंबर को ये जो है यहाँ पर प्रिंट लिया गया है। और इसके बाद एक स्टूडेंट का ये डेटा है। ऐसे में बाकी सारी चीज़ें आप देखिए फॉरवर्डेड है, कंप्लीटेड कंप्लीटेड, लेकिन स्क्रूटनी रिजल्ट में यहाँ पर सस्पेक्ट लिख के आ रहा है। रीज़न लिखा है कि student applied in same course as in previous session. कहने का मतलब ये है, कह रहे हैं फिर से सेम कोर्स में इन्होंने अप्लाई कर दिया है, जो कि नहीं करना चाहिए। ऐसे में आप लोगों को मैं बता दूं कि भाई इसके पहले भी चूँकि इन्होंने फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया था, आप लोगों ने देखा ही था उस समय रिजेक्शन वाली बात थी, अभी इन्होंने सस्पेक्ट उसमें इसको डाल दिया है। और Current Status क्या है आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि student applied in same course as in previous session, enrolment और रोल नंबर जो है वो ये बता रहा है कि not matched with university uploaded data. जो अपलोड किया गया डेटा उससे ये मेल नहीं खा रहा है, ये रीज़न दे रहे हैं यहाँ पे। एक और डेटा ऐसे ही था, आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, देखिए लिखा हुआ है इसमें जो आवेदन पत्र की स्थिति जानने की जब मैंने कोशिश की है तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि स्क्रूटनी के सेम वही चीज़ यहाँ पर लिखा हुआ है कि enrolment roll number not matched with university uploaded data. अभी इसके रिगार्डिंग जो है जानकारी मैं इकट्ठा करने की कोशिश कर रहा हूँ कि एग्जैक्टली इसका सॉल्यूशन क्या हो सकता है, क्योंकि बड़े तौर पर पूरा बैच ही ऐसे में यही मैसेज रिसीव कर रहा है। तो जैसा भी होगा आप लोगों को इसके रिगार्डिंग इन्फॉर्म किया जाएगा। फिलहाल आप लोग भी कुछ जानने की कोशिश करिएगा, अगर कहीं से भी कुछ भी पता चलता है तो मुझे भी आप ज़रूर बताइएगा eight zero eight one seven four three seven three four पर। इतना ही था जिसके बारे में आप सभी को अवगत कराना था। मिलते हैं आपसे जल्दी ही एक और वीडियो में। Thanks for watching.